खूंटी जिले के जरियागढ़ थाना क्षेत्र, कर्रा थाना क्षेत्र, रनिया थाना क्षेत्र, तपकारा थाना क्षेत्र और तोरपा थाना क्षेत्र में जंगली हाथियों का आतंक आए दिन देखने को मिलता है। जहां तपकारा थाना क्षेत्र में हाथियों ने लगातार तांडव मचाया था, वहीं आज जरियागढ़ थाना क्षेत्र के एक गांव में जंगली हाथियों ने आतंक मचाया, जहां बकसपुर गांव के रहने वाले मनबहाल बारला को जंगली हाथियों ने बुरी तरह से कुचल डाला और जिसमें मनबहाल बारला की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि मनबहाल बारला जंगल के क्षेत्र में बैल को चरने के लिए खूटा था, जो बैल को घर वापस लेने के लिए जंगल की ओर शाम में गए थे, जहां जंगली हाथियों ने उन्हें अपना शिकार बना लिया और बुरी तरह से उन्हें कुचल दिया, जिससे कि घटनास्थल पर ही मनबहाल बारला की मौत हो गई। हालांकि इसकी सूचना मिलते ही van vibhag की टीम घटनास्थल पर पहुंची और मृतक के परिजनों को सहायता राशि दिया गया।
का ग्राम प्रधान। बहुत दिन से यहाँ हाथियों का प्रकोप चालू है, तो हम लोग का बटोली सबके लिए van vibhag की ओर से अभी तक कोई पटाखा, बत्ती वगैरह, मिट्टी तेल वगैरह अभी तक नहीं मिला है। तो आप लोग इसका संशोधन कीजिए।
हाथी को आतंक हमेशा।
hathiyon ka atank हमेशा यहाँ लगा हुआ रहता है मधुबन जंगल में। यहाँ वो लोग का अड्डा ही बन गया है। आम जनता जना चारों तरफ से परेशानी परेशान है। हम लोग तो हाथियों के डर से भयभीत दिन और रात रहते हैं।
खेती।
अच्छा, खेती बाड़ी के बारे में, खेती बाड़ी भी जिस खेत में ये लोग घुस जाते हैं तो उस खेत का धान को बर्बाद भी कर देता है। तो उसके लिए भी मुआवजा इधर से रिपोर्ट बोर्ड मिलता है तो मिलता ही नहीं है। एक तो हम लोग दूर क्षेत्र में रहने वाले हैं, जंगल में रहने वाले हैं, इस तरह से हम लोग का कई तरह का परेशान है। हाँ, आप इसके बारे में आप ही लोग देखिए।
तो ये हम लोग को पता चला, हम ये लोग के गांव के पड़ोसी हैं। ये शाम को ये बैल लाने के लिए जंगल किनार में बैल खूटा हुआ था, तो उसी को लाने के लिए गए थे। तो वही लाने गए और उधर शाम को शायद नहीं नहीं लौटे नहीं लौटे तो घर वाला लोग को चिंता होने लगा कि मेरा आदमी नहीं आया है अभी तक। तो वही कारण में ये लोग गांव का लड़का लोग को बोला, देखो शाम को गया था, नहीं आया है अभी तक। तो फिर कोई खोजने के लिए गया लड़का लोग, तो पता चला कि जहाँ बैल लाने के लिए गए थे उसके बगल में हाथी कुचल के मार डाला है, वही हुआ है।
उसके बाद क्या किया?
उसके बाद फिर पुलिस वाला को रिपोर्ट दिए ये लोग और पुलिस ने अपना कार्रवाई करते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम लक्ष्मीनाथ साहू है।
चलिए हो गया।
आपने सुना कि मृतक के गांव वाले और ग्राम प्रधान ने क्या कुछ कहा। ग्राम प्रधान ने तो यहां तक कहा कि गांव वालों को van vibhag द्वारा किसी प्रकार से हाथियों को भगाने का कोई उपाय या कोई सुविधा उपलब्ध नहीं कराया जाता है और मुआवजा भी बहुत कम ही मिल पाता है, जैसे फसलों का मुआवजा उन्हें नहीं मिल पाता है या फिर मामूली रूप से किसानों का नुकसान जो किया जाता है उनका भी मुआवजा उन्हें नहीं मिल पाता है। तो इस तरह से गांव वालों का भी शिकायत है। गांव वाले हाथियों के डर के साये में रहते हैं। गांव वालों का कहना है कि लगातार हम लोग हाथियों के डर के साये में जंगली क्षेत्र में रहते हैं, लेकिन van vibhag की टीम द्वारा हमें किसी प्रकार का कोई सुविधा उपलब्ध नहीं कराया जाता है। तो चलिए फिलहाल में रहिए हमारे साथ और देखते रहिए the Jhar news.